हाय दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट मीना और मैं अभी तो फेस्टिव का सीज़न है, सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं जैसे कि दुर्गा पूजा, दिवाली। और आज मैं आप लोगों से कुछ डिज़ाइनर ब्लाउज जो कि मैंने खुद बनाए हैं उसके डिज़ाइंस आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, ताकि अभी आप ये डिज़ाइन बहुत ही इजी है और ये आप ये डिज़ाइन खुद भी घर पे बना सकते हैं। तो अभी नवरात्र भी आने वाला है और बंगाल में तो दुर्गा पूजा बहुत धूमधाम से मनाया जाता है और यहाँ पे तांत की साड़ी ज़्यादा लोग पहनते हैं। तो जो भी हो, मैं हेवी साड़ियों के लिए जो कि फेस्टिव के समय पहना जाता है उसके लिए कुछ ब्लाउजेस के डिज़ाइन आपको दिखा रही हूँ। तो ये एक ब्लाउज है, ये मैं स्लीवलेस ब्लाउज पहनती हूँ। तो ये स्लीवलेस ब्लाउज में मैंने डिज़ाइन बनाया है। इसमें मैंने गोल्डन कपड़े का इस्तेमाल किया, दो कलर के गोल्डन का फ्लावर्स मैंने लगाए हैं, एक लाइट गोल्ड है और एक डीप गोल्ड है। इसको मिक्स एंड मैच करके मैंने इस तरह से पीछे की ओर लगाया है और थोड़ा सा डिजाइन है वो सामने की तरफ भी इस तरह से आता है, यानी कि आप अगर पल्लू लेते हैं तो इस तरह और बीच में भी दिखता है। इसके बाद जो ब्लाउज है ये है ब्रॉकेट का ब्लाउज। ये ब्रॉकेट का कपड़ा है और भीतर का कपड़ा बाहर है वो कोको कलर है और भीतर जो है गोल्डन है। तो मैंने इसका इस तरह से इस्तेमाल किया है। जो कपड़ा भीतर वाला था, मतलब अंदर का जो साइड है गोल्डन साइड, उससे मैंने ये स्क्वायर गले की पट्टी बना ली है आगे और पीछे की तरफ। तो ये बहुत ही सिंपल डिजाइन है पर पहनने से बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो ये आप ट्राई कर सकते हैं। और एज because मैंने ये गोल्डन वाला पोर्शन नहीं लिया है, मैंने इसका उल्टा वाला पोर्शन लिया है, ये कोको कलर का, तो ये ज्यादा गॉर्जियस गोल्डन पाइपिंग की वजह से ये बहुत ही एलिगेंट लगेगा। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद जो ब्लाउज है इस तरह ये डिजाइन जो है मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सामने का गला वो जो है वो डीप we है, आप देख सकते हैं ये डीप we है और पीछे जो है तो इस तरह का डीप, ये भी पीछे भी डीप भी है। और यहाँ पर आप, मैंने ये पर्पल कलर का ये ब्लाउज लिया है तो इस पर मैंने गोल्डन कलर से सेल्फ एम्ब्रॉयडरी करवाई है। तो ये भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा आपकी हेवी साड़ी के साथ है। और एक ब्लाउज है गोल्डन कलर का, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखें, ये गोल्डन कलर का ब्लाउज है। ये भी सामने से गोल गला है और पीछे से भी गोल गला है। सामने की ओर मैंने यहाँ पर ब्लैक लेस का एक बड़ा फ्लावर बनाकर लगाया है और पीछे इस तरह से मैंने इसको इसमें लेस लगा दिया है, चौड़ा लेस। तो ये थोड़ा सा यूनिक स्टाइल हो जाता है। और इसमें आप इस तरह से पहने तो ये आपका ये फूल, आप पल्लू अगर इधर से लिए तो ये फूल आपको आपका दिखेगा और बहुत ही स्मार्ट लुक लाएगा। और एक बहुत ही हेवी ब्लाउज है जो है, ये देखिए, ये गोल गला है, ये सिल्क का ब्लाउज है और इसके सामने थोड़ा सा ये मैंने जो हेवी लेस है वो लगाया है। एक्चुअली यहाँ से शुरुआत की है लेस को लगाने की। ये लेस है जो इसमें स्टोन मोती वगैरह सब लगे हुए हैं। ये मैंने रेडीमेड खरीदा था और इसे गले के चारों ऐसे लगा करके इसको इनकम्प्लीट छोड़ दिया यहाँ तक। और फिर यहीं से पतली पट्टी काट कर मैंने दो पतली पट्टी इस तरह से लगाई है। तो ये भी बहुत ही स्मार्ट लुक लगेगा आपका। पीछे की तरफ से ये डिजाइन ऐसा आएगा। तो आप ये ब्लाउज भी, ये डिजाइन भी अपने ब्लाउज के लिए ट्राई कर सकते हैं। मैं और एक बार आपको दिखा रही हूँ सारे डिजाइन्स। नेक्स्ट ब्लाउज का डिजाइन, ये बहुत ही सिंपल है बट स्मार्ट लुक है बहुत इसका। इसको आप ये सारे ब्लाउजेज आप हेवी साड़ी के साथ भी पहन सकती हैं और सिंपल साड़ी के साथ भी पहन सकती हैं। ये देखिए, ये होप दोस्तों आपको ये मेरे ब्लाउज के डिजाइन्स पसंद आए होंगे। अगर आपको ये डिजाइन पसंद है और आपको ये डिजाइन अच्छा लगा और आप अगर अपने ब्लाउज में बनाना चाहते हैं और बनाने के प्रोसेस जानना चाहते हैं, किस तरह से अगर कोई प्रॉब्लम है बनाने में, कैसे बनाया मैंने फ्लावर या कैसे लेस लगाई, तो ये जानना चाहते हैं तो आप comments box में अपने क्वेरीज छोड़ दें और मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगी। मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार अपने जो ब्लाउजेस के डिजाइन है वो मैं आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि शेयर करूँ। तो अगर आपको ये डिज़ाइंस अच्छे लगे हैं तो ज़रूर ये आप अपने लिए बनाइए और मेरे ये वीडियो को आपने अगर पसंद किया है तो ज़रूर इसे लाइक करें, बिग थम्स अप दें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो उन तक पहुंच पाए। टाटा।